जहां कुरुक्षित्र जिला जेल में कैथियों और बंधियों को अध्यात्म से जोडने ततहरदे परिवर्तन के लिए दिव्य जोती संस्थान द्वारात सत्संग विधार्मिक प्रवचनों के एक कारिक्रम का आयोचन किया गया इस मौके पर भजनों का भी गुणकान हुआ जेल में सत्संग में साथवी वैशनवी ने प्रवचन देते हुए बताया कि अध्यात्म में ही ऐसी शक्ती है जो हमारे द्रिश्ची कोन को सकारात्मक बनाता है अध्यात्म ही मनुष्य के अंदर किछिपी हुई शक्तियों को जाकरित करता है इसे मनुष्य अपने जीवन की शक्तियों को जाकरित कर कम्यों पर काभू भी पा सकते हैं उन्होंने बताया कि अध्यात्म से ही अपनी संस्कृती से परिछित भी हो सकते हैं मनुष्य में इस और इस अफसर में जीवन की लंबाई का नहीं, जीवन की गहराई का महत्वपुन होता है। लेकिन हमारे पास वो दृष्टी कौन और दिशा नहीं होती। जिस दिशा के माध्यम से डिरेक्शन के द्वारा हम उसको फॉलो कर सके। उस अफसर का लाब उठा सके। और अध्यात्म में ही ऐसी शक्ति है। साध्वी ने मनुश्य द्वारा किये जाने वाले बुरे कर्मों के संबद में कहा कि ये सभी हमारे विकारों और कर्म संसकारों के अधीन होते हैं। उन्होंने बताया कि विवेक तथा बुद्धी से ही सही मार पर चुला जा सकता है। विवेक और बुद्धी अध्यात्म से ही प्राप्त होती हैं। इस मौके पर सभी साध्वी के प्रवचनों तथा भजनों से मंत्र मुग्द हो उठे। पुलिस अधिक्षिक जीर डॉक्टर संजे सिंग ने कारिकरम के दिवे जोती संस्थान का आभार व्यक्त किया और कहा साध्वी ने सभी को ग्यान सागर में गोता लगाने का प्रियास किया है। इससे काफी लोगों का हर्देत परिवर्तन भी होगा। आज के कारिकरम के लिए दिवे जोती संस्थान का मैं बहुत बहुत अभारी हूँ और साध्वी जी ने और इनके सभी टीम ने यहां आकर जो दुख से पीडित लोग हैं उन लोगों को ग्यान के सागर में गोता लगवाने के लिए जो काम किया बहुत अच्छी सोच है ये अज़े हैं ओस टेप हो ह्यान का मैंदो सी जीजे के लिए अजय और जाय कर जाकर भो यहां को दो दो मेतारे ह।